चेहरे पर बर्फ लगाने से स्किन को कई तरह की फायदे मिलते हैं मेकप से पहले बर्फ लगाने से मेकप लॉंग लास्टिंग रहता है साथी आइस क्यूब्स को चेहरे पर लगाने से ग्लो आता है इसे लगाने से शरीर से विशाग पधार बाहर निकलते हैं और स्किन क्लियर होती है साथ ही इसे लगाने से आपका चेहरा तनाफ मुक्त भी होता है और स्किन को कई तरह के फायदे मिलते हैं जी हां कहते हैं कि बर्फ के टुकडों को सीधे अपने स्किन पर नहीं लगाना चाहिए क्योंकि ये नुकसान पहुचा सकती है इससे आपको जलन या इरिटेशन हो सकती है इसलिए ऐसा करने की सलहा दी जाती है कि अगर आप चेहरे पर बर्फ लगा रहे हैं तो उसे पहले अपने कॉटन के रुमाल में बर्फ के टुकडों को बांद ले फिर उसकी मदद से चेहरे की मसाज करें अगर आप चेहरे पर बर्फ लगाते हैं तो आपकी स्किन रेड हो सकती है इसके अलावा जिन लोगों को ड्राइनेस की दिक्कत है तो अगर वो चेहरे पर बर्फ की मसाज जादा करते हैं तो उसकी स्किन ड्राइ हो सकती है पिल आपकी चेहरे पर बर्फ लगाना सूट करता है या नहीं इसे यूज करने से पहले आप अपने स्किन डॉक्टर से जरूर कंसल्ट कर लें फिल हाल के लिए इस वीडियो में इतना ही ऐसी ही तमाम जानकारियों के लिए चैनल से जुड़े रहें और बोल्ड स्काई को सब्सक्राइब करना ना भूलें